ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है, हमें दे रखा है कि one by P plus one by Q is equal to one by P plus Q, है ना। ये गिवन इन्फॉर्मेशन है, इसका यूज कर करके हमें फाइंड करना है then p to the power three minus q to the power three का वैल्यू क्या होगा, ये हमें फाइंड करना है। देखो बहुत सिंपल होता है इस टाइप का क्वेश्चन। अगर फार्मूला का मैपिंग तुम्हारे माइंड में अच्छे तरीके से हो, यानी कि फार्मूला तुम्हें अच्छे तरीके से लर्न हो। देखो a to the power three minus b to the power three का जो फार्मूला तुम लर्न किए थे वो क्या किए थे, ए माइनस बी, यहाँ p माइनस क्यू हो जाएगा, इसका formula p q minus q q, q का पावर थ्री, इसका जो फार्मूला होगा p minus q into p square plus q square और प्लस पी क्यू हो जाएगा, यही फार्मूला होगा। अगर हमें इसका वैल्यू निकालना है इनडायरेक्टली, हम इसका भी निकाल सकते हैं, अगर इसका निकाले तो ये निकल गया, है ना, क्योंकि इसका फार्मूला ये है। अब देखो जो भी गिवन है उसे सॉल्व करना स्टार्ट करो, सॉल्व करोगे तो जरूर इन दोनों में से कुछ ना कुछ जरूर आ जाता है। इस टाइप के क्वेश्चन में यही होता है। देखा जाए सॉल्व करके, गिवन है हमारे पास one by P plus one by Q. देखो इसमें एल एच एस में अगर हम लोग एल सी एम लेना चाहें तो डिनोमिनेटर पी और क्यू है, एल सी एम हो जाएगा पी क्यू। एल सी एम कितना होगा, पी क्यू होगा। देखो यहाँ पी क्यू था एलसीएम, यहाँ पी है क्यू नहीं है, तो यहाँ वन से क्यू मल्टीप्लाई हो जाएगा और उसी तरीके से यहाँ पर पी मल्टीप्लाई हो जाएगा और इस साइड आर एच एस में one by P plus Q था। अब देखो ये दोनों जो है यहाँ ये डिवाइड में है, अगर इसको हम इस साइड भेजें तो मल्टीप्लिकेशन में चला जाएगा, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं क्यू प्लस पी का होल स्क्वायर। देखो p plus q into p plus q, इधर डिवाइड में इस साइड आया मल्टीप्लाई में, तो q plus P और p plus Q दोनों जो मल्टीप्लाई होगा दो बार, अगर हम ऐसे लिखें दो बार लिखे तो इसको हम लोग होल स्क्वायर के भी फॉर्म में लिख सकते हैं, p plus Q का होल स्क्वायर, इसीलिए यहाँ हम लिख लिए p plus Q का whole square is equal to, देखो ये पी क्यू है, इस साइड गया तो पी क्यू जब वन से मल्टीप्लाई होगा तो पी क्यू बन जाएगा, यहाँ हम लोग लिख पाएंगे पी क्यू। नेक्स्ट देखो यहाँ पर अगर हम लोग ए प्लस पी के होल स्क्वायर के फॉर्मूला पर इसे ब्रेक करना चाहें तो ये हो जाएगा क्यू का स्क्वायर प्लस पी का square plus two P Q, two P Q या टू क्यू पी कुछ भी लिख सकते हो। और इस पी क्यू को अगर हम लोग इस साइड लेते आए तो माइनस हो गया पी क्यू और यहाँ पर आ गया ज़ीरो, जीरो बचेगा, है ना। I think तुमको अप्रोच अब यहाँ से लगने लगा होगा क्या करना है। देखो ये टू पी क्यू का स्क्वायर प्लस पी का square plus two P Q इसके फार्मूला पर ब्रेक कर लिए और इस पी क्यू को हम लोग इस साइड लेते आए तो ये प्लस में था, इस साइड माइनस में, यहाँ जीरो बच गया। देखो इन दोनों को अगर तुम सॉल्व करोगे, टू पी क्यू में से एक पी क्यू को अगर तुम अगर माइनस कर लो तो क्या बचेगा, पी क्यू बचेगा, यानी कि Q square plus P square plus P Q का जो वैल्यू है वो जीरो आ गया, है ना। इसका वैल्यू हम लोगों के पास जीरो आ गया, किसके हेल्प से, जो गिवन था उसका हम लोग हेल्प लिए, तो हम लोग यहाँ से Q square plus P square plus P Q का वैल्यू जीरो निकाल पाए। बस देखो यही वैल्यू, इसका वैल्यू जीरो आ गया, है ना, Q square P square P Q, P square Q square P Q, इसका वैल्यू जीरो आ गया। अगर इसमें अगर तुम जीरो पुट करते हो यहाँ पर तो ये पूरा का पूरा जीरो बन जाएगा क्योंकि बीच में मल्टीप्लिकेशन है, यानी कि P Q minus Q Q का जो वैल्यू आ गया वो आ गया is equal to zero, because यहाँ पर P minus Q को इंटू करोगे, इसका वैल्यू यानी इसका वैल्यू जीरो निकाले हैं जीरो से, तो ये पूरा का पूरा जीरो बन जाएगा। ये पूरा जीरो बना, इसका मतलब ये जीरो बन गया, क्योंकि P Q minus Q Q का जो फार्मूला है ये है, इसका निकाले मतलब इसका निकाले, है कि नहीं है। देखो इसी टाइप का और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए जो तुम्हारे मैथ्स को बूस्ट करेगा या जो अलग-अलग competitive exams point of view से इंपॉर्टेंट है, तुम इस चैनल पर math booster जो प्लेलिस्ट है वहाँ विजिट कर सकते हो। वहाँ बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम अपलोड किए हुए हैं और इसी टाइप का और भी अपलोड हो रहा है। बहुत जल्द उसमें लगभग हंड्रेड टू टू हंड्रेड तक हम लोग वीडियो अपलोड करने वाले हैं, जिससे तुम्हारा मैथ्स स्ट्रांग बने। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बाय।